लोगों की गुवालेटिक के लिए अगर किसी चुलेल की जिन्दगी खराब हो जाए तब अगर वो चुलेल इनोसेंट लोगों का बदला लें तो क्या वो सही होगा ये हम आची कहानी में देखने वाले हैं दोस्तो इस मूवी का नामे You Wants Be Alone ये मुवी 2022 में रिलिज होई थी और ये मुवी बहुत इस्टरबिंग मुवी है जिसके एंड में बहुत इस्टरबिंग सीन भी है तो वीडियो को एंड तक जुरू देखना इस मुवी की कहानी शुरू होती है एक इनोसेंट सी आवाज से जो इस फिल्म की कहानी को सुना रह लगती है और मेसेडोनिया के एक चोटे से गाव को देखते हैं जो कि पहाड़ों के बीच में बसा हुआ था वहाँ पर कुछ बच्चे हाइडन सी खिल रहे थे और बच्चे जैनी नाम की एक उरक के घर में शूप निकले जाते हैं लेकिन जैनी उनको अपने घर से बगा बेना और जैनी झब अपने बेबी के पास जाती है तो बेबी के पास में एक मार्या नाम की चोड़י घड़े हुई थी जिसकी बोड़ी ऐसा लगर रहा था जैसे कि आँग में जले हुई हो जो कि जैनी के बेबी का पूरा खुन भीना चाहती थी जिससे उसका पौण मिलत रहती है कि जाने से पहले निशानी के तोर दो बच्चे की जीवान को काड़ी घयती है तीजब सुनला सल के बार में मार्या बेब eco बीको लेने के लाए तो वह उसे असानी से फैचाने जाए जाने के बा। में जैनी ने Corey नेवेना को लेकर जंगल के बीच में एक गुफा में रहने के ला चली आती है और बाहर के लोगों को जैनी ऐसा दिखाती है जैसे कि नेवेना को वह चुड़ेल अपने साथ में ले गई हो ताकि इसे को भी मारिया और उसके बेटी नेवेना के बारे में न पता चले नेवेन को ऐसा लगता है जैसे कि उसके आवाज उसके अंदर के चुपी हो जैनी नेवेना को हमेशे कहते थी कि बाहर की दुनिया भूती खराब है और उसको बाहर नहीं जाना चाहिए फिर एक दिन उसको उस गुफा में एक चिल्या दिखाए देती है जैनी को पता चल जाता है कि वो चिल्या और कोई नहीं बलकि वो चुल्यल मारिया ही है जो कि चिल्या का रूप लेकर मापर आई थी जैनी उस चिल्या को नेवेना से दूर रहने को कहती है और उस चिल्या के उपर पत्तर वेकती है वो चिल्या गुफा के दूसरी तरफ जाती है और जैनी उस चिल्या क को मानने के लिए उसके पीछे जाती है फिर कुछ देर के बाद में नेवेना को उसकी मा के चिलनगी आवास सुनए देती है लेकिन थोड़ी देर के बाद में उसकी मा उसके सामने सही सलामत आती है लेकिन अब उसकी मा का बहुती बदला पदलास लग रहा था और वो नेवेन को काफी अजीब लगता है. उससी टेम जैनी नेवाना के सीने पर अपने नाकून के निशान बना लिया देती है और उस ऺुष थूख देती है और एक आँग़ी की लखडी से उसका खाऊ को शुका देती है फिर उससी टेम नेवाना यह नोटिस करती है कि उसके नाकून काले और लंबे हो गए है जैसे कि वो एक चुडल हो जैनी फिर अपने सीने में बने हुए एक होल से कुछ मास्का तुकला निकालती है और यहाँ पर हम जान पते हैं कि वो नेवेना की मा जैनी नहीं बलकि वो चुडल मार रहा है जो कि जैनी को मार कर उसके मास्क को अपने सीने में बर कर उसके रूप को अपना लिया है उसने नेवेना को अपने शक्तियों का इस्तमाल करके चुडल बना जिया था जो कोई भी चुडल जिंदगे में सिर्फ एक बार कर सकती थी कि वो किसी भी नॉर्मल औरत को एक चूलेल बना दे नेवेना उस चूलेल के साथ चले लगती है और उस चूलेल नेवेना को जिन्दा रहने के तरीके सिखाती है फिर एक दिन एडम नाम का एक फार्मर नेवेना को देखता है जोगी नेवेना की गुपशूर्ती देखकर उसका फायदा उठना जाता था लेकिन चुलेल मारिया एडम को देखकर उसे अपने नाकून से चीर कर मार डालती है नेवेना को इतना कमचूर्ड देखकर वो नेवेना पर भूट गुस्सा करती है और खत्रा आने पर वो नेवेना को लोगों को मार देने के सला देती है फिर एक दिन मारियों की बातों से गुसा ओकर नेवेना उसके उपर पत्थर मारती है और मारिया भी गुसे में नेवेना को पानी में डुबा कर मानने की कोशिश करती है लेकिन मारिया नेवेना को नहीं मारती है और उसे खुद के लिए लड़ाई लड़ने को कहती है और नेवेना को छोड़कर चली आती है नेवेना फिर भी मारिया का पीछा करती है जहाँ पर मारिया एक भेले को मारकर उसका मास अपने सीने के होल में गुसा कर उस बेलिया का रूप ले लेती है वो नेवेना इसी तरीके से अपने रूप को भी बदलना सीख जाती है फिर अप नेवेना एक गाहु जाती है जहां पर कुछ औरते सिंडी नाम की एक ओरत की डिलिवरी करवा रहे थे फिर कुछ दिर के बाद में नेवेना सिंडी के घर पर जाती है ताकि वो उसके नवजात बच्चे को देख सके उसी टाइम सिंडी माँ पर आती है वो नेवेना को देखकर उसे अपने बच्चे से दूर रहने को गेती है लेकिन यहाँ पर गलती से नेवेना के नाकुनों से सिंडी मारी जाती है नेवेना तब सिंडी के मास को अपने सीने में बनेवे चेद में परकर उसी का रूप ले लेती है और नया रुपपा का नेवेना बहुत है खुशी के मारे नेवेना बिना कपलों के भार आ जाती है और सिंडी की मदर इन लो नेवेना को ही सिंडी समझ उसको एक कपले से डग देती है सिंडी के पती नेवेना को इस तरह बिना कपड़ों के देखकर उस पर गुस्सा करता है और उसे मारता भी है और अपने बेटे के इस behavior के लिए सिंडी के मतर इन लौ नेवेना से माफी मागती है और केरती है कि उसका ये behavior उसके पिता की तरह है फिर धिरे धिरे नेवेना सिंडी के family में adjust करने लगती है और वो human behavior को समझने लगती है और लोग ये सोचते हैं कि अपने पती की पिटाई के कारण नेवेना ने अपने आवाज को खो दिया है सिंडी का husband अब भी नेवेना को बात-पात पर मारा करता था और ओरते एक साथ कितना भी हस्ती हो लेकिन बाकी मर्दों के सामने और अपने खुद के husband के सामने कोई औरत हस भी नहीं सकती थी फिर एक दिन वो चुलेल मारिया नेवेना को समझाती है कि जो लोग अब उसका अपने हैं उसके चुलेल होने का पता लगने पर वही लग उसे मार डालेंगे और एक दिन नेवेना का husband उसका साथ में forcefully intimate होने लगता है और गलती से नेवेना के नापुन से उसके पते की मौत हो जाती है यहाँ पर अब नेवेना रही तो लोगों को उसके चुलेल होने के बारे में पता चल जाएगा और उसको गाँवाले मार डालेंगे तो इसलिए नेवेना मासे चली आती है नेवेना सिंडी के मास को अपने सीने से निकाल कर सिंडी का रूप छोड़ देती है और एक कुत्ते को मार कर उसका रूप ले लेती है एक दिन नेवेना अपने असली रूप में आकर स्टीवन नाम के एक लड़के को अकिला पाकर उसको अपने जाल में फसाने के लिए उसके सामने बिना कपडों के नहने लगती है स्टीवन भी नेविना के जाल में फसकर उसके पास में आता है और उसके पास में आता है और नेविना का रेप करने की कोशिश करता है नेविना स्टीवन को मार कर उसका मास अपने सीने के होल में डाल कर उसका रूप ले लेती है स्टीवन को रूप लेकर नेवना बिना किसी की रिस्टिक्शन के आजादी से जो मर्जी हो वो कर सकती थी चुकि लड़कों को कोई भी किसी चीज के लिए नहीं मना करता था एक दिन चुलेल मारिया नेवना से मिलना आती है और उसे इंसल्ट करके कहती है कि उसको फिर से किसी और की लाइफ अपना नहीं पड़ी और चुलेल होने के कारण वो जादा दिनों तक सिंडी बनकर उसकी लाइफ नहीं जी पाई फिर एक दिन एक हुरत नेवना को सेडियूस करके उसको अपने गर में बुलाती है और उसके साथ में इंटिमेंट होती है और पहली बार नेवना को सेक्श और प्लेजर के बारे में पता चलता है नेवना को गहाँ के कुछ बैच्चों से एंजला नाम की एक बैच्ची के बारे में पता चलता है जो कि खेलते खेलते पहाड़ से गिर गई थी और नेवेना जाकर एंजला को देखती है जो कि मर चुगी थी एंजला की मौत से पहली बार नेवेना दुक्ष को मैसूस करती है और बहुत रोती है नेवेना फिर अपने सीने से स्टेवन का मास निकाल कर वो एंजला को रूप ले लेती है और कुछ दिर के बाद में एंजला की फैमिली एंजला को जिन्दा देखकर बहुत ये खुश होती है नेमेना फिर एंजला की रुख को ही अपना कर उसकी फैमिली में बड़ी होने लगती है और उसे अपने फैमिली के लोगों से बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है अब एक दिन उसके दादी उसे चुलेल मारिया की स्टोरी सुनान लगती है वो कहती है कि मारिया पहले एक नॉर्मल इंसान थी जो कि घर का सारा काम क्या करते थी और अपनी फैमिली का खैल भी रखते थी लेकिन उसके लिए कोई भी शादी का रिष्टा नहीं आ रहा था फिर एक दिन मारिया को एक चुलेल दिखाए देती है जो कि किसी जानवर का खुन गिरे थी और मारिया उस चुलेल से एक लड़का मांगती है ताकि वो उससे शादी करके अपनी नहीं जिन्दगी शुरू करे लेकिन चुलेल यहाँ पर मारिया के सीने पर अपने नाकून की निशान बना कर उसके उपर थूप कर उसे भी चुलेल बना देती है मारिया को इस बारे में नहीं बता चलता है कि वो अब एक चुलेल बन चुकी है अब कुछ दिन के बाद मारिया के लिए एक शादी का रिष्टा आता है वो लड़के से मिलवाने के लिए लड़के के घर वाले मारिया को अपने साथ मिले जाते है लेकिन वहाँ जाकर मारिया यह देखती है कि वो लड़का बिमार है और वो मरने वाला है वो लड़के के घर वाले मारिया को उस लड़के के साथ जब वज़स्ति इंटिमेट कराते हैं ताकि लड़के के मरने के बाद उनके blood relation का कोई family को आगे बढ़ाएगा मारिया भी बहुत बिमार पढ़ चुकी थी क्योंकि वो एक चुलेल थी और उसने किसी का भी खुन नहीं पिया था तो इसलिए मारिया एक गाय को मार कर उसका खुन बेती है गाउं के लोग उसे ऐसा करते हुए देखकर उसे चुलेल मान लेते हैं और सब के सामने मारिया को बांध कर उसके शरीर में आग लगा दी जाती है लेकिन मारिया एक चुलेल थी तो वो मरती नहीं है चुकी एक चुलेल को सिर्फ एक चुलेली मार सकते थी पर उसका शरीर आग की वेज़े से जल चुका था और तब ही से मारिया लोगों पर युश्वास नहीं करती थी हैं हम देखते हैं कि मार्या कभी नेवेना के पास आकर उसको जितावनी देती थी कि अगर एरिक को पता चल गया वह एक चुड़ल है तो एरिक उसे चोड़कर चला जाएगा लेकिन नेवेना मार्या की बात पर ध्यान नहीं देती है और एक दिन इंडिमेंट होते हुए एक दिन मार्या एक जंगली जानवर का रूप लेकर एरिक को मा डालती है और एडिक की मौत केलिए नेवेना खुद को जिम्यदा समझती है कुछ दिन के बाद बेन एक बच्ची को जरम देती है लेकिन वह इस पास से डर रही थी कहीं मार्या उसकी बच्ची की जान न ले जैनी नेवेना को जिस तरफ प्रोटेक्ट करती थी उसी तरह नेवेना भी अपनी बेटी को प्रोटेक्ट करने लगी थी और एक दिन नेवेना अपनी मेट के पास में अपनी बेटी को छोड़कर कुछ लकड़े लाने जंगल में चली आती है वापस आकर वो देखती है कि उसकी मेड मर चुकी है और उसकी बच्ची के पास में मारिया खड़ी है मारिया अपने नाकून से उस बच्ची के गले में एक कट मारती है और तब अपने बच्चे को बचाने के लिए नेविना एक जानवर का खुन पीकर और उस बच्चे के सीने पर अपने नाकुन गड़ा कर अपने ही बच्ची को चुलेल बना देती है और ये देखकर नेवेना से मारिया एकी सवाल पूछती है कि ये जिन्दगी नेवेना के लिए इतनी आसान केसे हुई क्योंकि उसकी लाइफ से लोगों ने बरबाद कर दी थी नेवेना उटकर मारिया को जान से माँ डालती है और उसे इस जिन्दगी से आजाद कर देती है जिसके बाद में अब नेवेना अपने बच्चे के साथ ही अपनी नई जिन्दगी शुरू करने वाली थी और मुवी यह बर एंड हो जाती है इस मुवी में हमने मारिया नाम की एक चुलेल के बारे में देखा जिसे एक दूसरी चुलेल चुलेल बना दिती है और लोगों ने जब जस्ती मारिया को एक बिमा लड़के के साथ जब जस्ती इंटिमेट करवाया ताकि उनकी फेबली को आगे बढ़ाने के लिए एक बच्चा पेदा हो चुलेल बनने के वजय से मारिया को हमेशाई खून पीने का मन करता था और एक दिन लोगों ने उसे खून पीते वे देख लिया और उसे जिन्द जला दिया और मारिया एक चुलेल थी तो मरी नहीं लेकिन उसका शरीर में आग लग गये थी फिर एक दिन मारिया नेवेना का कुन पिन गई और उसकी माने 16 साल तक नेवेना को अपने पास रेने की परमिशन मागी मारिया ने ये permission देतो दी लेकिन उसने नेविना की जिबान कट ली जिसके बार में नेविना बोल नहीं पाई नेविना की माँ को मारने के बार में मारिया ने नेविना को एक चुलल बना दिया और उसको भी जिने के तरीके सिखा है लेकि नेविना मारे के तरफ ब्रुटल नहीं थी और वो इस दुनिया के इंसानों को समझना चाहती थी सिंडी का रूप लेकर नेविना ने ये सीखा कि अपने पत्य के सामने हसना नहीं चाहिए और उसका गुलाम मन करे ना चाहिए नेविना ने सिंडी के रूप में एक पतनी के सभी काम सीखे और स्टीवन का रूप लेकर कि मर्दों को किसी भी चीज के लिए रोका नहीं जाता है और जो उसकी मर्जी हो वो कर सकता है एंजला का रूप लेकर नेविना ने अपने बच्पन को पूरी तरह के से जिया और उसको अपना सच्चा प्यार एरिक भी मिला जो कि चुलल होने के बाद भी उसे प्यार करता था नेविना की एक बच्ची भी हुई और उसकी एक परफेक्ट फैमनी थी जो हमेशा से चाहती थी और इसी बात से मारिया जिलिस होने लगी थी क्योंकि यह सब भी चाहती थी लेकिन उसे कभी नहीं मिला तो इसलिए मारिया ने एरिक को मार दिया और नेविना के बच्चे को भी माला चाहा अपने बच्चे को बचाने के लिए नेविना ने अपने बिच्चों को ही चूलल बना दिया और उसने मार्या को मार डाला तो दोस्तों कैसे लिए आपको इस मूवी की वीडियो मैं उम्मिद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आओ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जूर करना मैं आपके जल्द ही और भी इंटरस्टिंग वीडियो लेकर आना वाला हूँ